आज मैं आपको आई लाइशिस पलकों को लंबा और घना बनाने के लिए बहुत अच्छी रेमिडियस बताऊंगी आप इस रेमिडिय को यूज कीजिएगा चन्द ही दिनों में आपकी आई लाइशिस बहुत लंबी और घनी हो जाएंगी इस मिक्सटर को बनाने के लिए आपको चाहिए ऐलोवेरा जेल, कस्टर ओयल और विटामिन E कैपसूल विटामिन E कैपसूल आपको इजीली मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे अलोवेरा जेल में बहुत सारे विटामिन्स और न्यूट्रियंट्स पाए जाते हैं जो आई लाइशिस और आई ब्रोस को गरो करने में बहुत ही बेनिफिशिल है कस्टर ओयल बहुत ही पावरफुल ओयल है ये बहुत चल्द आपकी आई लाइशिस को गरो करता है और उन्हें ठिक बनाता है और ये मारिक्रो और्गैनिसम्स के खिलाफ फाइट करने में भी बहुत हैल्पुल है आप एक बावल ले लीजिए उसमें आप एक चाय का चमच अलोवेरा जेल टू टी स्पून दो चाय के चमच आप कस्टर ओयल और दो विटामिन ए कैपसुल एड़ कर दीजिए इन सब इंग्रीडियंट्स को अच्छी तरहां से मिक्स कर लीजिए विटामिन ए ये हल्प करता है आई लाशिस को गुरो और ठीकर बनाने में और इसके इलावा ये स्किन के लिए बहुत ही बेस्ट है इस मिक्सर को अच्छी तरहां से मिक्स करके पेस्ट बना लीजिए आप इस मिक्सर को स्टोर करके रख सकते हैं रेफ्रीजरेटर में आप डेली सोने से पहले इस मिक्सर को अपनी आई ब्रोज पे और आई लाशिस पे अपलाए कीजिएगा आप कोई भी ब्रश इस्तमाल कर सकते हैं आई लाशिस के लिए इसके इलावा आप नसकारा प्रश भी यूज़ करके इस मिक्सर को आई लैशिस पे अपलाई कर सकते हैं इस तेहमिदी को आप डेली यूज़ कर सकते हैं इससे बहुत जल्द आपकी आई लैशिस बहुत लंबी हो जाएंगी अगर आपने चैनल को अभी सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए इसके इलावा अगर आपको किसी किसम की भी प्रोब्लम हो और किसी भी मसाइल का सामना हो तो आप वर्टसब की जरू जी प्लस जी मेल ट्वीटर या फेस्बूक पेज के जरीए कॉंड़क्ट कर सकते हैं